Hi viewers, it's me Zubdha Khan. Welcome back to my channel. तो आज संडे के दिन आज फिर इतना मौसम ठंडा हुआ हुआ है ना बाहर। ये देखें कल कितनी प्यारी धूप निकली हुई थी और आज फिर बारिश हुई हुई है और अभी भी आज भी मौसम में बता रहे हैं कि बारिश होनी है। तो यहाँ पे मौसम ऐसा ही रहता है। आ, कल चले थोड़ी सी धूप जो थी हम लोगों ने देख ली और आ, कल धूप में भी बहुत ज़्यादा जो थी ना वो चिली थी, बहुत ज़्यादा तेज़, जिसे कहते हैं ना सीत वाली। आ, मैं बाहर जब लेके गई थी बच्चों को तो मुझे बड़ी ठंड लग रही थी। बच्चे जो हैं वो आ, मतलब आ, जब भागते दौड़ते हैं तो उनको इतनी ज़्यादा ठंड नहीं लगती और क्योंकि वो वार्म अप हो जाते हैं। और ये देखें जी एपी और ये जोल अभी उठे हैं तो उठते सारे इनको ये होता है कि जी हमें हमारा जो है ना वो शो लगा के दे दिया जाए। मैं पिछला कैमरा ही ऑन कर लूँ, ये ना हो गया आपकी स्क्रीन डिंगी सीधी हो रही हो। ये देखें जोल बाबा और एबी बस अपने कार्टून देख रहे हैं। और ये देखें उठते ही ये मुझे किचन में लेके गया और वहाँ से सारे ये पैक जो है ना ये निकाल के और उसने अपना काम जो इसका फेवरेट फेवरेट उसकी हॉबी जो है उसने शुरू कर दिया। तो चीज़ें बिखेरी हुई हैं, ये चीज़ें हम उठा देंगे तो हमारा घर साफ। पानी से खेल रहे थे। ये देखें मैं आपको एक दफ़ा दिखाऊं बाहर का मौसम। ये देखें रात भी थोड़ी सी हल्की सी बारिश हुई हुई है और अभी भी बता रहे हैं कि आज सारा दिन जो है ना वो बारिश होती रहनी है, आनी है चली जानी है, आनी है चली जानी है। तो अंदर ही आज मुझे महसूस हो रही थी हल्की हल्की सी ना जैसे ठंड। मैंने हालांकि टेम्परेचर जो है ना वो कम कर दिया हुआ है तो शायद इसीलिए। तो जी मैं आ गई हूँ किचन में। आज मैंने सोचा मैं ना बच्चों को बना के दूँ घी वाली रोटी, सादी रोटी, पराठे नहीं। आ, दाल कल बनाई थी तो दाल के साथ रोटी जो है वो बच्चे खा लें। असल में जोल जो है ना पता नहीं उसको क्या मसला हुआ हुआ है, उसने जो है ना रोटी खानी कुछ भी ना मतलब खा नहीं रहा आजकल वो। उसको कोई भी चीज़ दे दो, उसने एक दो नवाला लेना है या चावल दे दो तो एक दो चम्मच लेगा और छोड़ देगा। तो मैं उसके आगे चीज़ें रखती रहती हूँ कि अच्छा ये भी खा ले, पड़ी रहें चीज़ें वहाँ पे। कभी आता है एक नवाला लेता है, खाता है, चला जाता है। बड़ा ही स्किनी हो गया रात को, बल्कि उसको उसने चोट लगवाई है। चोट कैसे लगवाई है, एबी जो थी ना उसने आ, लकड़ी पकड़ी हुई थी और घुमाते घुमाते उसकी आंख पे लगी है। तो मैं आपको अभी दिखाती हूँ। मैं रोटियां पका लूँ फिर आपसे बात करती हूँ। चलो ये रोटी।
Is my bottle done?
Yes, Abby, it's done. Come on. Eat your roti.
Eat your roti. That's Abby's bottle. You already finished your bottle, Jolu. Joel, you finish your bottle. Joel, you already finished your bottle. Can you go and eat your food? Here is your roti. Baby, baby. Joel, you don't want to eat roti. Show them, baby. Where did you got hurt last night? ये देखें इसके यहाँ पे ना आगे, मूव योर हैंड बेबी। इसके, इसने रात को चोट लगवाई है। एबी और ये खेल रहे थे और वो लकड़ी घुमा रही थी और वो इतनी हार्ड थी और इसकी आंख पे आके लगी है। शुक्र है कि इस जगह पे ही लगी, ज़्यादा अंदर आंख में नहीं लग गई, वरना आँख खुदा माफ़ करे। Whose phone is this, Jolu?
Dad.
Whose? This is Joel's phone. Whose phone is this?
Abby.
Abby's phone. Oh my goodness. That's Abby's phone. Say hi.
Hi.
How are you?
How are you?
I am good.
I am good.
I am good.
Gaga.
Goo Gaga. <laughs> ओए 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 ओए, a big yawn, a big yawn. तो जी मैं आ गई थी किचन में। मेरा आज इरादा बन गया था बनाने का Chicken Tikka Boti। तो मैंने कहा चलें, ये जल्दी से झटपट बनने वाली, झटपट मतलब ये है कि बहुत जल्दी बन जाती है, इसको बहुत ज़्यादा आप मैरिनेट ना भी करें तो कोई आ, बात नहीं, मतलब जल्दी बन जाने वाली ये Chicken Tikka Boti है। और आप Iftar में भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, बना सकते हैं, बड़ी इजी रेसिपी है। तो और इसमें घर के स्पाइसेस मैं डालती हूँ और बड़ी ही मज़ेदार बनती है, कोई बाज़ारी स्पाइसेस नहीं होते और इससे प्यास भी नहीं लगती कि मतलब लोग कहते हैं कि आप लोग बारबेक्यू खा लो तो उससे प्यास बहुत लगती है, नहीं। तो मैंने लिया है जी आधा किलो चिकन लिया है और उसके अंदर एक चम्मच अदरक और एक चम्मच लहसुन का पेस्ट डाला है। और मसाले मैंने डाले हैं नमक, लाल मिर्च, दादड़ मिर्च और garm masala, बस ये चार मसाले मैंने डाले हैं और ये आधा लीमू जो है मैंने निचोड़ रही हूँ। और इनको आपने कर लेना है अच्छी तरह मिक्स और एक चम्मच दही आपने डाल लेना है। आपने ये चीज़ें स्पाइसेस जो चीज़ें मैं डाल रही हूँ आपने अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, मतलब अपने टेस्ट के मुताबिक डालनी है, इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं।
और चिकन की क्वांटिटी के साथ भी आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने डाल ली हैं। आधा किलो चिकन में मैंने एक लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच अदरक का पेस्ट, एक चम्मच दही और थोड़ा सा oil और नमक, लाल मिर्च, भुना हुआ garm masala और दादर मिर्च। और इसको अपने हाथों की मदद से <laughs> मैंने जो है ना, मुझे लग रहा था, मुझे स्वाद नहीं आ रहा था उस चम्मच से हिलाने का, तो मैंने अपने हाथों की मदद से जो था वो उसको मैरिनेट कर लिया और इसको रख दिया था। रख मैंने इसको दिया था एक घंटे के लिए। आप इसको पूरी रात भी रख सकते हैं, आधा घंटा भी रख सकते हैं और फ़ौरन भी बना सकते हैं। तो ये देखें जी, मैंने इसको मैरिनेट करके रख दिया था और अब मैं बनाने लगी हूँ इसको ग्रिल पे। मेरे पास है इंडोर ग्रिल और मैं उस पर बनाऊंगी। आप इसको पैन में बनाना चाहते हैं, आप इसको पैन में भी बना सकते हैं। अगर आपके पास कोयलों वाली बाहर आउटडोर ग्रिल है, आप उस पर भी इसको इजीली बना सकते हैं। ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको बनने में, क्योंकि चिकन जो होता है वो ज़्यादा देर नहीं लगता। तो मैंने ये अपनी इंडोर ग्रिल जो है इसको मैंने एक घंटे की टाइमिंग पे लगा दी है और ये बोटियाँ जो है मैं अपने हाथों की मदद से <laughs> जो है मैंने ग्रिल के ऊपर रख दी हैं। मैंने सीखों में भी नहीं लगाई, मेरे न्याणियाँ ने पता नहीं मेरियाँ सीखां चुक के कितने रख दित्तियाँ <laughs> पता नहीं मैं ही रख के भूल गई हूँ, क्योंकि मैंने काफ़ी देर से इस ग्रिल को यूज़ नहीं किया था। तो उस दिन मैं देख रही थी, मैंने कहा चलो इस पर जो है वो भी कुछ बनाएं और आपको दिखाएं। तो ये मैरिनेट की हुई जो चिकन है इसको मैंने आ, जो है अपने हाथों की मदद से मैंने इसके ऊपर रख दी हैं बोटियाँ। आप चाहें तो अपने सीखों में लगाकर इसको रख सकते हैं, लेकिन मैंने इसको बिल्कुल आ, उसके ऊपर आपने <laughs> देखा है कि वैसे ही ग्रिल के ऊपर रख दी हैं। और इस ये इंडोर ग्रिल जो है ना ये बड़ी अच्छी है, ये मैंने अमेज़ोन से ली थी और इस पर आप रोस्ट बरोस्ट रोस्ट भी कर सकते हैं, आप चरगा भी बना सकते हैं। सीखें थी इसके साथ, वो पता नहीं सीखें मैंने कहाँ पे रख बैठी हुई हूँ, अब मैं भूल गई हुई हूँ। तो आज फिर मैंने जो था ना इसी तरह जो है इसकी बारबेक्यू कर रही हूँ। और एक साइड से जो है मैंने दस मिनट के लिए उसको पकने दिया। और ये देखें उसके अंदर रॉड लगे होते हैं और इसके साइड पे जो है ये लेफ़्ट वाला बटन जो है ये है दूसरी टाइमिंग का और ये है ये आपने टाइमिंग दे देनी है। मैंने एक घंटे की टाइमिंग लगाई हुई है, जितना मेरा चिकन था मैंने उस हिसाब से लगा दी, बाद में भी वो चलती रही थी। तो आ, ये देखें अब मैंने इसको क्या करना है कि मैंने इसको पलट लेना है। मैंने फोर्क लिया था और उसके साथ जो था इसको पलट लिया था। आप ठोंग चिमटा जिसे कहते हैं हम लोग वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने फोर्क की मदद से जो था वो उसको इसकी साइड बदल ली थी और ये देख लें दूसरी साइड से बिल्कुल अच्छे तरीके से जो है ना तकरीबन आधा जो है वो पक के तैयार हो गया हुआ था।
तो जब मैंने इसकी आ, आ, ये साइड चेंज की थी तो उसके ऊपर मैंने फिर मक्खन जो था ना वो आ, लगा दिया था। और जब मैंने शुरू की थी तब भी आपने देखा होगा कि मैंने मक्खन जो था ना उसको मेल्ट किया हुआ है और उसको पहले ग्रीस कर लिया था पूरी ट्रे को, ताकि बहुत ज़्यादा जो है वो ना जुड़े। तो मैं इसको चेक कर रही थी कि बोटी गल गई है या नहीं। <laughs> तो मुझे बाद में मैनू बाद च पता चले कि कैमरे ते ते अग्गे है ही नहीं <laughs> गरम थी बोटी, वरना मैं हाथ से चेक कर लेती। तो मैंने जो था वो चेक कर ली थी और वो तकरीबन 10-15 मिनट में जो था ना वो गल गई हुई थी। तो ये देखें जी आ, मेरी बारबेक्यू जो है वो तैयार है, tikka chicken tikka boti जो है वो तैयार है और यकीन माने बहुत ही मज़े की बनी थी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, झटपट बनने वाली है ये रेसिपी। और मैंने आप इसे नान के साथ खाएं, तंदूरी रोटी के साथ खाएं, ये आपकी मर्ज़ी है। तो इसके साथ ही दें मुझे इजाज़त, कल मिलूँगी आपसे नए व्लॉग में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। खुदा हाफिज़, लव यू ऑल।